Activation functions are used for conversion of linear data into non-linear data. या जो हमारे पास ऑपरेशन थे, जो लीनियर ऑपरेशन परफॉर्म हो रहे थे, उनको हम नॉन लीनियर ऑपरेशन में कन्वर्ट करना चाहते हैं। अब हमारे पास ऑप्शंस क्या हैं, हम वन बाय वन इन ऑप्शंस को एक्सप्लोर करते हैं। पहली जो हमारे पास एक्टिवेशन फंक्शन की एग्जांपल है, that is of sigmoid. Sigmoid basically क्या है? सिग्माइड जैसे आपने पहले फंक्शन स्टैटिस्टिक्स में भी देखा होगा कि ये एक सिंपल फंक्शन होता है एस शेप, जो क्या करता है, जो भी हमारे पास वैल्यूज़ हैं उनको ज़ीरो और वन के दरमियान बाउंड कर देता है। इससे मुराद क्या है कि कोई भी वैल्यू होगी वो ज़ीरो और वन के दरमियान होगी, zero point one, zero point two and so on, लेकिन जैसे ही वो ज़ीरो के करीब होगी उसको वो कांस्टेंट कर देगा, या ज़ीरो होगी, या जब वो वन होगी तब भी उसे कांस्टेंट कर देगा वन के ऊपर। यानी कि वैल्यूज़ क्या हैं, ज़ीरो वन के दरमियान डिफाइन है, लेकिन जो हायर वैल्यूज़ हैं उन्हें वो बाउंड कर देगा किसी एक पर्टिकुलर बाउंड के अंदर या वैल्यू के अंदर। थोड़ी सी डिटेल इसके हम देखते भी हैं अभी। Sigmoid activation formula can be given as sigma of x is equal to one divided by one plus e minus x. E जो है हमारे पास नंबर आप लोग जानते हैं इसकी क्या वैल्यू होती है, टू पॉइंट सेवन होती है, एनर्जी का नंबर है ये। Output of sigmoid function always lies between zero and one. जैसे मैंने अभी कहा था, no matter whatever is value of is value of input variable x is. Graphically sigmoid looks like below. ये यहाँ पे एक एग्जांपल दिखाई है, यहाँ से अब आपको भी समझ आ जाएगा कि ये वैल्यूज हैं इसकी। लेट से कि अगर हम बात करते हैं यहाँ से हम जीरो से चलना शुरू करें तो मे बी ये one two three four five six seven and so on, इसी तरह ये minus one minus two minus three and so on. तो अब ये कर क्या रहा है कि जो वैल्यूज़ हैं लेट से वन से लेके वन से लेकर यहाँ तक वन और टू लेट से, इनकी तो कोई वैल्यू ये शो कर रहा है, लेकिन जैसे कोई बड़ी वैल्यू है तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, सारी वैल्यूज ये सब कांस्टेंट है और इन सबको इसने एक नंबर लगा दिया वन। इसी तरह जो ये जीरो वाली वैल्यूज हैं, मे बी ये माइनस वन तो ठीक है, इसके बाद जितनी वैल्यूज हैं ये सारी कांस्टेंट कर रहा है। इसका मतलब क्या कर रहा है कि जो वैल्यूज हैं वो कुछ तो रख रहा है, बाकी सारी इसको या वन कर रहा है या जीरो को कर रहा है। तो ये जो हमेशा वैल्यूज होंगी वो जीरो और वन के दरमियान ही घूमती रहेंगी और जो ज़्यादातर वैल्यूज हैं वन पे होंगी या वो जीरो पे होंगी और वो कांस्टेंट हो जाएंगी। अच्छा, अब क्या है, for higher values of input x, for example ten minus ten gradient और डेरिवेटिव is zero. अब ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट फिनोमेना है यहाँ पे जो बताने की कोशिश की गई है। आज तो आप बड़े आराम से कह भी सकते हैं कि ये ना कुछ प्रॉब्लम्स हैं सिग्माइड के बहुत ज़्यादा हिट ना होने के। जब हम टेक्स्ट प्रोसेसिंग की या डाटा प्रोसेसिंग की बात करते हैं, जब डाटा साइंस की बात करते हैं, तो सिग्माइड एक काफ़ी ज़्यादा कॉमन सा फंक्शन है जो हम यूज़ करते हैं और इससे मिलती जुलती एक टेक्निक है जिसको लॉजिस्टिक भी कहते हैं, तो वो भी हम यूज़ करते हैं क्योंकि वो सिग्माइड पर फिट इन हो जाती है। लेकिन क्यों ये कितना अच्छा मैकेनिज्म नहीं है स्पेसिफिक इन Deep Learning.
Deep Learning में अगर आपसे कोई क्वेश्चन करे कि Activation Function बेस्ट कौन सा है, तो आपने बगैर सोचे समझे कहना है RELU जो है वो सबसे ज़्यादा commonly, most commonly use activation function है, सिग्माइड नहीं है। और उसकी क्या वजूहत हैं वो कुछ इन दो स्लाइड्स में बताई गई हैं। पहला प्रॉब्लम क्या है कि क्या कर रहा है ये, क्या कर रहा है, वैल्यूज़ को कांस्टेंट कर रहा है, हाई वैल्यूज़ इसको और इन वैल्यूज़ को, या नेगेटिव हाई वैल्यूज़ या पॉजिटिव हाई वैल्यूज़ दोनों को कांस्टेंट कर देता है। अब जब ये चीज़ें कांस्टेंट हो जाती हैं तो इनका डेरिवेटिव हम नहीं ले पाते, derivative of constant value zero. Yes, अगर कोई चीज़ डेरिवेटिव जीरो हो रही है तो वो ऑप्टिमाइज नहीं हो सकती, वो बेहतर नहीं बनाई जा सकती। और Deep Learning के अंदर ऑप्टिमाइजेशन एक बहुत बड़ा कंसेप्ट है। जब आप लॉस फंक्शंस पढ़ोगे और जब आप एक्टिवेशन पढ़ो, जब आप ऑप्टिमाइजेशन पढ़ोगे कि कैसे लॉस को आप बेहतर से बेहतर करते हैं या लॉस की वैल्यूज़ को कम करते हैं, तो उसके लिए आपको ऑप्टिमाइजेशन के अंदर जाना पड़ता है। और ऑप्टिमाइजेशन के लिए आपके लिए ज़रूरी है कि आपके पास कोई चेंज फाइंड आउट करने का मैकेनिज्म हो, जिसके लिए हम सिंपल डेरिवेशन या जो दूसरा वर्ड हम यूज़ करते हैं ग्रेडियंट फाइंड, ग्रेडियंट की बात करते हैं। तो क्योंकि इन दोनों चीज़ों का जब आप हाई वैल्यूज़ हैं या लो वैल्यूज़ हैं, यानी कि बड़ी पॉजिटिव वैल्यूज़ या बड़ी नेगेटिव वैल्यूज़, अगर आप ग्रेडियंट या उसका डेरिवेटिव नहीं ले पाते तो ये एक गंदा ऑपरेटर बन जाता है फॉर ऑप्टिमाइजेशन पर्पसेस। और ऑप्टिमाइजेशन क्या है इसको हम डिटेल में दोबारा भी देखेंगे। सेकंड प्रॉब्लम है कि जो हमारे पास Activation Function Sigmoid है ये नॉन सेंट्रिक है या नॉन जीरो सेंट्रिक है। ये चीज़ आप यहाँ पे देख भी सकते हैं कि जब आप सिग्माइड बना रहे हो तो इसकी ये शेप है। <coughs> जीरो सेंट्रिक का मतलब ये होता है कि अगर ये शेप इस तरह होती कि ये जीरो पे कट कर रही होती। अब ये अगेन डिबेट है कि ये जीरो सेंट्रिक का क्या फ़ायदा होता है, क्या नुकसान होता है। मैं इसका बेसिक सा गेस यहाँ पे दूंगा और आप लोगों से कहूँगा कि आपने खुद भी फाइंड आउट करना है। एक छोटा सा फ़ायदा जो मैं यहाँ पे भी आपको फ़ौरन बताता हूँ वो ये है कि अगर आपके पास लेट से ये दो फिगर्स हैं, ये वाली एक फिगर है और एक ये फिगर है, एक ये इस तरह जा रही है और एक ये इस तरह जा रही है, कौन सी बेहतर है, क्यों होगी, ये क्वेश्चन एक बड़ा आसान सा है। एक तो आप क्लियर कर सकते हो, जब लाइन की बात करते हैं, लाइन में दो चीज़ें होती हैं, एक होती है स्लोप और होता है इंटरसेप्ट। स्लोप क्या है कि जैसे ये चीज़ गिरी हुई है, ये वाला स्लोप है, और इंटरसेप्ट क्या है जहाँ पे ये एक दूसरे को काट रहे हैं इस जगह पे। तो एक बड़ा आसान सा आपके पास हो सकता है कि अगर इसका इंटरेस्ट ये जीरो सेंट्रिक हो, ये जीरो सेंट्रिक है, तो इसका इंटरसेप्ट नहीं होगा कि इसे पता है कि जीरो पे काट रहा है, वरना इस केस में हमें ये भी फाइंड आउट करना पड़ेगा कि इसका इंटरसेप्ट की लोकेशन क्या है। तो ये एक एक्स्ट्रा कैलकुलेशन हमें चाहिए होगी। एक तो बड़ा आसान सा फायदा ये नजर आता है। दूसरा फायदा क्या हो सकता है? दूसरा फायदा जो है वो आ जाता है जब आप डाटा को क्लीन करते हैं, डाटा क्लीनिंग के लिए। ये भी अगेन मैंने अपने जो हमारे पास डेटा साइंस के लेक्चर हैं ये मैं, मैं भी कर चुका हूँ, वरना आप भी डिटेल में देख सकते हैं कि ये डाटा सेंट्रिक करने का क्या, जीरो डाटा सेंट्रिक करने का क्या फ़ायदा होता है। इसका बेसिक आइडिया बेसिकली ये है कि जो हमारे पास एक्चुअल करंट वैल्यू है उसको हम मीन से माइनस करते जाते हैं तो जो वैल्यूज़ बनती हैं वो सारी जीरो के ऊपर अलाइन हो जाती हैं। ये जो चीज़ है हम डाटा क्लीनिंग के वक्त यूज़ करते हैं। इसीलिए तरह अगर आपने टर्म सुनी होंगी प्रिंसिपल कंपोनेंट एनालिसिस, उनका भी एक बेसिक ऑपरेशन है ये वाला कि जब भी आपने डाटा लेना है तो उसको जीरो सेंट्रिक में कन्वर्ट करना है। तो मैं आपसे भी कहूँगा कि आपने खुद भी सर्च आउट करना है कि डाटा को जीरो सेंट्रिक बनाने के और क्या एडवांटेजेस होते हैं।
और इसको आप पर्टिकुलर एग्जांपल लेके भी चेक कर सकते हैं कि कोई डाटा लें जो पहले जीरो सेंट्रिक ना हो फिर जेड सेंट्रिक हो, तो आपने देखना है कि वो कैसे बेहतर हो गया पहले वाले डाटा से। अच्छा जी, आ, हम पहले बता चुके हैं कि ग्राफिकली जो सिग्माइड है वो इस शेप का होगा। एक आखिरी डिसएडवांटेज का क्या है कि it has an exponential function in the sigmoid formula. जो हमने फार्मूला पढ़ा था वो था one by one plus e minus x, तो ये इसमें एक्सपोनेंशियल भी था क्योंकि एक्सपोनेंशियल का फंक्शन था। अब अगर इसमें एक्सपोनेंशियल का फंक्शन है तो क्या होगा, ये एक्सपेंसिव टू कंप्यूट होगा। अभी हम आगे देखेंगे कौन से ऐसे फंक्शन है जिसमें हमें एक्सपोनेंशियल कैलकुलेट नहीं करना पड़ता, तो वो लाहमाला इससे बेहतर होंगे जिसमें हमारे पास एक्सपोनेंशियल की कैलकुलेशन इन्वॉल्व ना हो। तो मैं फिर इसको कंक्लूड करूंगा बड़े आसान से लफ्ज़ों में, वो कैसे कि सिग्माइड का फंक्शन वैल्यू जीरो और वन के दरमियान है, हाई वैल्यूज़ हैं या लो नेगेटिव वैल्यूज़ हाई वैल्यूज़ हैं, सबको वो कांस्टेंट कर देता है। ऑप्टिमाइजेशन के लिए अच्छा नहीं है, लेकिन लीनियर डाटा को नॉन लीनियर में कन्वर्ट कर देता है।